है एक और WTC का फाइनल जिसमें भारत को निराशा हाथ लगी है पिछली बार जब फाइनल मुकाबला था तब न्यूजिलेंड और अब यहाँ पर ऑस्टेलिया से यह मुकाबला जो है वो हम यहाँ पर हार गए हैं विमल लगता है WTC के लिए और तैयारी भारत्य टीम को करनी पड़ेगी जिस तरह का आज मैच रहा पहले ही सेशन में इतने सारे विकेट निकल गए एक वीकेट में यह काफे कुछ होगते हैं तो यह मेमरी सोगियो जिसके सारे जो टीम इंडिया भी उच्चाहित होती है और यह छांस भी होते हैं लेकिन लेकिन झाजार तुर्पर टीम ने कि हार पर कुछ करा रहा है बहुत दुक हो रहा है मैं और बहुत वोड़ा इंचा आघाषा इंडिया के बैटिंग जाएगी। आज संदे बन जाएगा थोड़ा गयी हाँ इस पॉइंटिंग थाइज बना जादा थे मंगर भी सकते थे अगर अच्छी पार्टर्शिप करते को ली और गवादो जड़े राच्छा स्कुर्टे थे तो लोग पूज एक चांस बना सकते थे मंगर अमनों वो चांस होया है औ दो नौँ आज से हमारी है और पिसला था था वहार हुई थी इस बार भी हारे तो बहुत बड़ा मोंका इसी ट्रॉफिक को लिए के जो हमारा बना हुआ है कि हम नहीं जीत रहे हैं लंबे समय से वह बहुत बड़ी हार हमें जेखने को मिली है यूपीबले स्टे इस आज अ अगर आज के मैच का माकलन करें जिस तरह से कलका खेल हुआ था तब से उमीदे जो है थोड़ी जग गए थी विराट कोली अजंग के रहने की बल्ले बाजी हमने देखी अच्छी का सी पार्टनर्शिप हो गए थी लेकिन आज जा जिस तरह से एक के बाद एक विकेट गिर आपको लगता है कि हमारे बल्ले बाज जादा जल बाजी में देखे या फिर यहाँ पर गेन बाजों ने बहुत अच्छी गेन बाजी कर दी या पिचका कुछ रूख जा है वो पांच में दिन इतना बदल गया कि वहाँ पर बल्ले बाजी करना मुश्किल हो गया आपके जो बाज़ा खिलारी है दो दोनों इनिंग में बैंटिंग की 14 खिलारी आपके 20 से 25 से स्कोर कम बनाते है दो या तीन 50 होती है इस तरह से आप मैच नहीं जीच सकते आपके बल्ले बाजों ने आपके मायूस किया है और जो कहा है कि जैसे कि आपको पूरी प्रैक्ट झाल झाल